हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस क्लास में M3-R5 Python programming जनवरी 2021 के पेपर को हम सॉल्व करने वाले हैं। ये पेपर सोल्यूशन थोड़ा सा डिफरेंट लेवल का होगा क्योंकि इसमें Python programming M3-R5 के जनवरी 2021 के क्वेश्चन पेपर में जितने भी प्रोग्राम्स पूछे गए थे उन सभी प्रोग्राम्स को हम प्रैक्टिकल के साथ डिस्कस करेंगे, साथ में उनके हर एक स्टेप को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट लेवल का पेपर सोल्यूशन होने वाला है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो प्लीज़ आप इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इसको हम दो अलग अलग पार्ट में डिस्कस करेंगे क्योंकि m3-r5 जनवरी 2021 के जो क्वेश्चंस हैं उन सभी में जितने भी प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन मींस जो प्रोग्रामिंग के क्वेश्चंस थे उनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो थोड़ी सी लंबी क्लास हो सकती है बट काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी और अगर आपका आने वाले दिनों में पाइथन प्रोग्रामिंग का एग्जाम है तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। तो ये हमारे पास पेपर है M3-R5 Python programming का और पाइथन प्रोग्रामिंग का कोर्स भी मैंने लॉन्च किया अपने GyanXp मोबाइल ऐप में। आप में से बहुत से लोगों ने ज्वाइन करके रखा है, तो प्लीज़ आप सब फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। तो देखिए ये पेपर है, इसमें से जितने भी प्रोग्राम्स हैं, देखिए दो तरह के क्वेश्चंस पूछे आते हैं पाइथन प्रोग्रामिंग में। अगर प्रोग्राम पे बेस्ड कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो या तो प्रोग्राम लिखने के लिए दिया जाएगा या फिर कोई भी प्रोग्राम दिया जाता है और पूछा जाता है इसका आउटपुट क्या होगा। जैसे शुरुआत में अगर आप देखेंगे जैसे कि 1.2 यहाँ पे एक प्रोग्राम दिया गया, इसका आउटपुट पूछा गया। तो मोस्टली आपने जो पेपर सोल्यूशन के वीडियोस देखे होंगे वहाँ पे डायरेक्ट लोगों ने क्या किया है, आंसर्स बता दिए, बट यहाँ पे आंसर कौन सा करेक्ट होगा, क्यों करेक्ट होगा, ये सारी चीज़ें हम डिटेल में इस क्लास में डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। जैसे कि आप सब हमारे पाइथन की क्लासेस को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उसी तरह से ये क्लास भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो इसमें से जितने भी प्रोग्राम बेस्ड क्वेश्चंस हैं उन सभी को मैंने अलग से कॉपी करके रख लिया है, इनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। जैसे कि सबसे पहला क्वेश्चन है जिसमें आउटपुट पूछा गया, इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा। ये क्वेश्चन नंबर था 1.1 जो कि जनवरी 2021 के पेपर में पूछा गया था। निम्नलिखित पाइथन प्रोग्राम का आउटपुट ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे नीचे एक कोड दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पे एक वेरिएबल दिया गया है, इसके बाद यहाँ पे एक स्ट्रिंग असाइन कर दी गई। इस स्ट्रिंग में लिखा गया मीट मी आफ्टर पार्टी, ये स्ट्रिंग इस वेरिएबल के अंदर स्टोर कर दी गई। इसके बाद एक वेरिएबल लिया गया बी और इसमें 13 स्टोर किया गया। अब देखिए यहाँ पे ये स्ट्रिंग है और ये क्या है, इंटीजर वैल्यू है। इसके बाद देखिए नीचे यहाँ पे प्रिंट ऑप्शन दिया गया, प्रिंट ए प्लस बी। अब आपको पेपर में एक और चीज़ ध्यान देने वाली है जो कि आगे हम आपको बताएंगे। कई बार क्या होता है कि आपको राइट आंसर पता होता है बट कोड में काफ़ी सारा कंफ्यूजन होता है जिसकी वजह से आप राइट आंसर नहीं दे पाते हैं। और आगे हम कई ऐसे प्रोग्राम भी आपको दिखाएंगे जो पेपर में दिए गए, बट वहाँ पे अगर आप उस पेपर में दिए गए कोड को एग्जैक्टली एग्जीक्यूट करेंगे तो वो आपके पाइथन कंपाइलर या इंटरप्रेटर पे एग्जीक्यूट नहीं होगा, उसमें आपको एरर मेंशन करेगा। बट वहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो कि आगे आपको हम बताएंगे प्रोग्राम में कि आपको कैसे समझना है इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या आने वाला है।
तो इस क्वेश्चन का बहुत बेसिक राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब यहाँ पे देखिए मैंने आंसर मेंशन कर दिया option C error in code. अब ऐसा क्यों हो रहा है, ये एरर इन कोड क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पे देखिए सबसे पहला जो वेरिएबल है उसमें एक स्ट्रिंग असाइन की गई, दूसरे में क्या है बी, यहाँ पे देखिए थर्टीन असाइन किया गया जो कि नंबर है, इंटीजर नंबर। जब हम स्ट्रिंग और इंटीजर को आपस में जोड़ते हैं तो यहाँ पे ये अलाउ नहीं होता है। आप या तो दो इंटीजर वैल्यूज़ को या फिर न्यूमेरिक वैल्यूज़ को आपस में जोड़ सकते हैं, या फिर दो स्ट्रिंग वैल्यूज़ को आपस में आप जोड़ सकते हैं। जैसे इस कोड को मैंने ऐसे कॉपी कर लिया और इसके बाद हम यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। मैंने आइडियली ओपन करके रखा है। जैसे हम यहाँ पे रन करेंगे तो एक एरर मैसेज आता है। इस एरर मैसेज से क्लियर हो जाएगा कि ये एरर पार्टिकुलर एरर क्यों आ रही है। सबसे पहली बात तो देखिए यहाँ पे इसमें प्रिंट में ही, स्टेटमेंट में ही एक एरर मैसेज आ रहा है। रीजन क्या है, यहाँ पे कोई एरर नहीं है। बेसिकली ये जो पाइथन टू था उसमें प्रिंट फंक्शन के साथ में ब्रैकेट यूज नहीं किए जाते हैं, बट अगर आप पाइथन थ्री का इस्तेमाल करते हैं तो आपको यहाँ पे ब्रेसेस का इस्तेमाल करना है। रन पे जाएंगे, इसको क्लिक करेंगे, जैसे हम रन करते हैं देखिए यहाँ पे कोई भी वैसा एरर आपको नहीं दिखेगा, बट यहाँ पे एक एरर मैसेज आ रहा है और इस एरर मैसेज में प्रॉपर तरीके से मेंशन किया गया कैन ओनली कॉन्केटिनेट, मीन्स आप जोड़ सकते हैं स्ट्रिंग्स को, दो स्ट्रिंग्स को आप आपस में जोड़ सकते हैं। अगर आप दो स्ट्रिंग्स को जोड़ना चाहते हैं तो पॉसिबल है, बट यहाँ पे ए के अंदर क्या एक स्ट्रिंग वैल्यू और बी के अंदर क्या एक इंटीजर वैल्यू दी गई, जिसकी वजह से इसमें एक एरर मैसेज आ रहा है, मीन्स एरर आएगा। तो इस प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा, आई होप समझ में आ चुका है क्या होगा। Option C error in code, इस कोड में एरर है क्योंकि यहाँ पे एक इंटीजर वैल्यू दी गई, दूसरी स्ट्रिंग वैल्यू दी गई, इसकी वजह से यहाँ पे एक एरर आएगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि पूछा गया था जनवरी 2021 में। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब बहुत से वीडियोस में आपने पेपर सोल्यूशन में देखा होगा कि डायरेक्ट आंसर बता दिया गया, ऑप्शन ए ट्रिपल वन आएगा, बट ये ट्रिपल वन क्यों आता है इसको भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझना है। ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसको हम सीधे यहाँ से कर लेते हैं कॉपी। कॉपी करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। जैसे हम यहाँ पे पाइथन ओपन कर लेते हैं, तो इसी जगह पे हम इस कोड को ओवरराइट कर देते हैं। अब देखिए इस कोड को एक एक लाइन समझिएगा ताकि इसी पे बेस्ड अगर कोई भी अगला क्वेश्चन पूछा जाता है आने वाले दिनों में, कोई भी एग्जाम अगर आप देते हैं तो आपको पता होना चाहिए कौन सी लाइन का क्या मतलब है। सबसे पहले यहाँ पे एक ACC नाम की क्लास बनाई गई, इसके अंदर एक फंक्शन बनाया गया इनिट फंक्शन। इस फंक्शन का नाम दिया गया, ये नाम आप कोई भी दे सकते हैं, जरूरी नहीं कि यहाँ पे इनिट फंक्शन ही रखा जाए। ये नाम यूजर डिफाइंड होता है क्योंकि जब हम डेफ कीवर्ड का इस्तेमाल करके कोई भी फंक्शन बनाते हैं तो वो यूजर डिफाइंड फंक्शन होता है। आप यहाँ पे कोई भी नाम यूज कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे देखिए सेल्फ एक कीवर्ड इस्तेमाल किया गया और दूसरा है यहाँ पे आईडी। ये क्या है, यहाँ पे दो पैरामीटर्स हैं, इस फंक्शन के अंदर दो पैरामीटर्स हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए सेल्फ लिखा गया और डॉट आईडी लिखा गया इक्वल आईडी। इसके बाद नेक्स्ट लाइन में आईडी इक्वल 555 लिखा गया। और इसके बाद ये जो हमारी क्लास है एसीसी नाम की क्लास है, नेक्स्ट लाइन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाया गया है, स्मॉल एसीसी लिखा गया है, एक ऑब्जेक्ट है। इसको आप किसी भी नाम से बना सकते हैं। यहाँ पे माने हम बीसीसी नाम से भी बना सकते हैं। अगर हम यहाँ पे बीसीसी बनाते हैं तो इस जगह पे हमें बी लिखना होगा। ओके, यहाँ पे देखिए हमने क्या पास किया है, एक पैरामीटर वैल्यू पास की है जो कि ट्रिपल वन है। जब हम इसको यहाँ पे पास करेंगे तो ये वैल्यू एग्जैक्टली कहाँ पे जाएगी, ये आईडी में स्टोर हो जाएगी। एक तरह से ये जो फंक्शन है हमारा यहाँ पे कंस्ट्रक्टर क्रिएट हुआ है और जैसे हम इसको इस फंक्शन को यहाँ पे कॉल करते हैं, प्रिंट में देखिए यहाँ पे कॉल किया गया है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाया, इसके बाद यहाँ पे इसी सेम ऑब्जेक्ट के थ्रू इस फंक्शन को कॉल किया गया है। ओके, अब देखिए अगर हम यहाँ पे इसको वैल्यू पास करते हैं ट्रिपल वन, तो ये ट्रिपल वन कहाँ पे स्टोर हो जाएगा, आईडी के अंदर स्टोर हो जाएगा। और ये आईडी की वैल्यू कहाँ पे स्टोर हो जाएगी, इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट के थ्रू आईडी के अंदर स्टोर हो जाएगी। जब भी हम इस फंक्शन को कॉल करेंगे और यहाँ पे कोई भी नंबर पास करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको क्या मिलेगा, जो पैरामीटर वैल्यू आपने यहाँ पे पास की है वो वैल्यू ऑटोमेटिक आईडी में असाइन हो जाएगी और यहाँ पे आ जाएगी। इस तरह से आपको आउटपुट में क्या मिलने वाला है, ट्रिपल वन मिलेगा, जो भी आप पैरामीटर वैल्यू यहाँ पे आप पास करते हैं। यहाँ पे सेम एक एरर आप मैसेज आपको देखने को मिलेगा क्योंकि प्रिंट के अंदर हमने यहाँ पे ब्रेसेस इस्तेमाल नहीं किए हैं। तो इस बार जो पेपर आया उसमें पाइथन 2 और पाइथन 3 दोनों के सिंटेक्स को इस्तेमाल किया गया है। पाइथन 2 और पाइथन 3 में कुछ बेसिक सिंटेक्स चेंजेस हुए हैं, जैसे कि प्रिंट अगर आप इस्तेमाल करेंगे पाइथन 3 में तो आपको इसको इस पर्टिकुलर डेटा को या वैल्यू को आपको ब्रेसेस के अंदर रखना है, अदरवाइज यहाँ पे एरर मैसेज आएगा। चलिए इस कोड को हम कर लेते हैं एग्जीक्यूट। एग्जीक्यूट करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक आउटपुट दिखेगा जो कि आ रहा है triple one. Okay, I hope clear हो चुका होगा। इसको और ज़्यादा डिटेल में अगर आप डिस्कस करना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो इसको हम एक और थोड़ा सा एग्जांपल से समझ लेते हैं कि कैसे काम करता है। मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक ए नाम का और पैरामीटर पास कर दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे self, self dot A equal A, ये हमने पास कर दिया। सिंपल सा एक ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है। इसके बाद देखिए हम यहाँ पे जब भी पैरामीटर पास करेंगे तो इस पैरामीटर में पैरामीटर की वैल्यू को भी पास कर देंगे। ये हमने आर्गुमेंट पास कर दिया इस जगह पे 2। इसके बाद जब हम इसको कॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है B C C dot I D और ऐसे एक और प्रिंट स्टेटमेंट हम यहाँ पे इसके जस्ट नीचे ऐड कर देते हैं। इस तरह के सभी स्टेटमेंट हमने अपने पेड कोर्स के अंदर काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अब इस बार हम आईडी के जगह पे ए पास कर देंगे। अब अगर हम प्रिंट करेंगे इन इस पर्टिकुलर कोड को अगर हम रन करते हैं तो यहाँ पे इसकी जगह पे क्या आउटपुट मिलेगा, 11, और इसके स्टेटमेंट पे क्या आएगा, 2 मिलने वाला है। तो जैसे हम इसको रन करते हैं, ओके करेंगे, अब आपको यहाँ पे देखिए सबसे पहले ट्रिपल वन आ रहा है, इसके बाद आ रहा है 2। तो आई होप क्लियर हो चुका होगा किस तरह से ये काम कर रहा है।
इस तरह के सभी टॉपिक्स हमने अपने पेड कोर्स के अंदर डिटेल में डिस्कस किए हैं, तो जिन लोगों ने ज्वाइन किया होगा आप सभी को इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से पता होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसमें भी आपको आउटपुट बताना है। क्वेश्चन नंबर 1.4, ये जनवरी 2021 के पेपर को हम डिस्कस कर रहे हैं। Python Programming जनवरी 2021 का पेपर सोल्यूशन है और इस पर्टिकुलर क्लास में हम सिर्फ प्रोग्राम को ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। हालांकि इसका पेपर सोल्यूशन पहले ही हम प्रोवाइड कर चुके हैं, बट वहाँ पे मैंने प्रोग्राम्स को डिटेल में डिस्कस नहीं किया था, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा आप सभी के लिए। अब अगर हम एक बार एक्चुअल पेपर पे नज़र मारते हैं तो देखिए यहाँ पे कई सारे एरर्स आपको दिखेंगे। यहाँ पे देखिए जो कोड लिखा गया वो एक ही लाइन में लिखा गया। अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कोड पूरा का पूरा एक ही लाइन में लिखा गया है। तो यहाँ पे अगर आप सेम इसी तरह से कोड को लिखते हैं तो ये एग्जीक्यूट होने वाला नहीं है। इसको मैंने जो प्रॉपर सिंटेक्स होता है उसमें लिखा। देखिए यहाँ पे अगर फंक्शन है, सबसे ऊपर वाले क्वेश्चन पे जाते हैं, यहाँ पे देखिए फंक्शन है, तो फंक्शन में क्या होता है, ये स्टेटमेंट और ये स्टेटमेंट हमारा फंक्शन के अंदर है। तो यहाँ पे देखिए एक टैब किया हुआ है। अगर आप इसको इक्वल में कर देंगे, यहाँ पे इसके बराबर में कर देंगे, तो ये फंक्शन के साथ में कंसीडर नहीं होगा और उस केस में आपको एरर मैसेज मिलेगा। तो जब भी आप पाइथन का पेपर देते हैं और इस तरह के आउटपुट पूछे जाते हैं प्रोग्राम्स में, तो आपको ये सारी चीज़ें आपको पता है कि अगर फंक्शन के अंदर कोई भी स्टेटमेंट होगा तो उसको आपको एक टैब के साथ में अलाइन करना होगा। ये दो स्टेटमेंट हमारे फंक्शन के साथ चल रहे हैं और ये फंक्शन, ये स्टेटमेंट जो है वो फंक्शन से बाहर है। तो ये सारी चीज़ें जब आपने प्रोग्रामिंग सीखी होगी तभी आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि कौन सा स्टेटमेंट फंक्शन के साथ में, कौन सा स्टेटमेंट फंक्शन के साथ में नहीं है। ओके, तो अब अगला क्वेश्चन देखिए नीचे, ये भी इंटरेस्टिंग है। क्वेश्चन नंबर 1.4, बहुत बेसिक क्वेश्चन दिया गया। अब इसमें भी अगर आप इस पेपर में देखेंगे तो यहाँ से अगर आप इसका आउटपुट फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी डिफिकल्ट है। 1.4 पे जाते हैं डायरेक्ट, क्योंकि हम यहाँ पे इस पेपर सोल्यूशन में सिर्फ प्रोग्राम वाले जितने भी क्वेश्चन हैं उन्हीं को डिस्कस कर रहे हैं। 1.4 निम्नलिखित पाइथन प्रोग्राम का आउटपुट ज्ञात कीजिए। अब देखिए यहाँ पे भी फॉर स्टेटमेंट इस्तेमाल किया गया, मीन्स फॉर लूप इस्तेमाल किया गया, और उसके बावजूद यहाँ पे देखिए सारे जो स्टेटमेंट्स हैं वो एक ही अलाइनमेंट में दिए गए। अगर आप सेम इसी तरह से इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो इसमें एरर मैसेज आएगा। चलिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए इस कोड को हम डायरेक्ट कॉपी कर लेते हैं और इसके बाद हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे। क्लास थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट काफ़ी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी, तो प्लीज़ आप इसको स्किप मत कीजिएगा और लास्ट तक जरूर देखिएगा। ओके, अब इसी तरह से अगर आप अपने पेपर में देखेंगे तो ऐसे स्टेटमेंट कुछ लिखा गया है, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे सेम एक ही लाइन में सारे स्टेटमेंट्स लिखे हैं, बट अगर आप इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो आपको एरर मैसेज मिलेगा और आउटपुट यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए ए बी सी डी में से कोई भी एरर ऑप्शन नहीं दिया गया है।
तो कोड को पहले आपको प्रॉपर फॉर्मेट करना है, क्योंकि कई बार टाइपिंग एरर्स होती हैं, प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, कुछ चीज़ें छूट जाती हैं, तो आपको खुद आइडेंटिफाई करना। देखिए यहाँ पे ब्लॉक एरर आ रही क्योंकि ये प्रॉपर अलाइन नहीं है। तो अब हमें क्या करना है, क्योंकि ये वाला स्टेटमेंट क्या है, इस फॉर लूप के साथ में चल रहा है, इस फॉर लूप के साथ में ये स्टेटमेंट चल रहा है, तो यहाँ पे हमें एक टैब प्रेस करना होगा। बस इतना करने के बाद ये कोड हमारा बिल्कुल सही हो चुका है। जैसे हम इसको रन करेंगे तो अब आउट, आपको एक आउटपुट मिलेगा ए बी कॉलन यहाँ पे सी डी, एक लिस्ट है जो कि आउटपुट आ रहा है यहाँ पे। तो अगर आप इसमें देखेंगे तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही स्टेटमेंट दिया गया, मींस करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। बट देखिए यहाँ पे I डॉट अपर जो फंक्शन है वो क्या कर रहा है, जो ए बी है या सी डी है इसको अपर केस में चेंज कर रहा है। लिस्ट के एक एक एलिमेंट्स को एक्सेस किया जा रहा है और उसको अपर केस में चेंज किया जा रहा है। बट यहाँ पे देखिए अपर केस में चेंज होने के बाद इस आउटपुट को सेव नहीं किया जा रहा है और इस फंक्शन के बाहर प्रिंट स्टेटमेंट चल रहा है। मीन्स जो एग्जैक्टली एक्स के अंदर है उसी को यहाँ पे प्रिंट कर दिया जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं। अब अगर हम इस कोड में थोड़ा सा बदलाव करते हैं, आप एक्चुअल में ए बी और C D means A B और सी डी इन दोनों लेटर्स को आप अपर केस में चाहते हैं, तो उस केस में आपको क्या करना होगा वो देखिए। अगर हम यहाँ पे लिख देते हैं कुछ इस तरह से प्रिंट स्टेटमेंट डाल देते हैं प्रिंट, क्योंकि फंक्शन के अंदर जो एलिमेंट्स हैं लिस्ट के उन सभी एलिमेंट्स को एक्सेस किया जा रहा है, उसको one by one upper case में चेंज किया जा रहा है, बट उसे प्रिंट या फिर किसी वेरिएबल में स्टोर नहीं किया जा रहा था। इस वजह से हमें आउटपुट में कोई भी चेंज नहीं मिला था। डायरेक्ट जैसे हमने यहाँ पे एक्स एक लिस्ट बनाई, सेम उस लिस्ट को यहाँ पे हम प्रिंट कर रहे थे। तो ये स्टेटमेंट सिर्फ लूप के साथ में चलेगा। जब हम यहाँ पे रन ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, अब आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे दोनों मैंने प्रिंट किए हैं, तो यहाँ पे आपको ये वाला स्टेटमेंट भी देखने को मिलेगा, प्लस ए बी और सी डी को इसने अपर केस में चेंज कर दिया है। ओके, तो आई होप क्लियर हो चुका होगा यहाँ पे ऑप्शन सी इसका क्यों राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number, what is the output of following program, means इसका आउटपुट पूछा गया, एक प्रोग्राम दिया गया, एक कोड दिया गया है। ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत बेसिक भी है। अगर आपने हमारे पाइथन के वीडियोस देखे होंगे तो इस तरह के टॉपिक्स हमने डिटेल में डिस्कस किए हैं। और आप में से कोई भी अगर हमारे पाइथन कोर्स को ज्वाइन करना चाहता है तो आप हमारे GyanXp मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इस कोर्स के अंदर आपको कंप्लीट सिलेबस वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जिसमें चैप्टर वन से लेके चैप्टर लास्ट तक डिटेल में एक एक टॉपिक को प्रोग्राम के साथ हमने डिस्कस किया। इसके साथ में आपको नोट्स भी मिलने वाले हैं, प्लस मॉडल पेपर भी मिलेगा और कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस भी होती हैं। जैसे आपको कोई भी क्वेश्चन होता है या फिर कहीं भी किसी भी टॉपिक में डाउट होता है तो आप हमें अपने मैसेज कीजिए। आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होता है उसके थ्रू आप डायरेक्ट हमें मैसेज कर सकते हैं, या फिर हमारे ऐप में भी चैट का ऑप्शन रहता है, ग्रुप रहता है, वहाँ पे भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं कि ये सर टॉपिक है जिसको आप दोबारा से एक्सप्लेन कीजिए, या फिर इसमें थोड़ा सा डाउट लग रहा है तो उसको हम एक्स्ट्रा क्लास में लाइव क्लासेस के साथ डिस्कस करते हैं और आपके साथ वो सारी चीज़ें डिस्कस की जाती हैं ताकि आपके जो भी कंफ्यूजन होते हैं उस टॉपिक से रिलेटेड उनको दूर किया जा सके। ओके, तो देखिए यहाँ पे सिंपल सा एक इंटीजर वैल्यू ली गई और यहाँ पे एक स्ट्रिंग स्टोर किया गया है। ये है तो नंबर, बट स्ट्रिंग क्यों होगा? क्योंकि जब हम किसी सिंगल कोड के अंदर कोई भी वैल्यू लिखते हैं, चाहे कोई भी वैल्यू हो, तो वो स्ट्रिंग बन जाती है। तो ये एक स्ट्रिंग है। ओके, यहाँ पे देखिए एट, ये भी एक निगेटिव इंटीजर वैल्यू है। तो ये तीन वेरिएबल हमारे पास हो गए ए बी सी डी। अब देखिए यहाँ पे इन वेरिएबल्स के वैल्यूज को हमें प्रिंट करना है या किसी वेरिएबल के अंदर स्टोर करना है, जैसे एस टी आर वन नाम के वेरिएबल के अंदर हमें स्टोर करना है। तो इनको किस फॉर्मेट में हमें S T R one variable में स्टोर करना है, उसके लिए हमने यहाँ पे फॉर्मेट फंक्शन का इस्तेमाल किया है। ये ऑलरेडी मैंने अपने पेड वीडियोस लेक्चर्स में फॉर्मेट फंक्शन क्या है, किस तरह से काम करते हैं, सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। ओके, तो अब हमें यहाँ पे इस फॉर्मेट फंक्शन के अंदर पैरामीटर पास करने, मीन्स कौन कौन सी वैल्यूज को आप फॉर्मेट करना चाहते हैं। तो ए ये वेरिएबल पास किया गया, बी और सी, ये तीनों यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास कर दिए गए, पैरामीटर्स पास कर दिए गए। ओके, अब इसके बाद इन ऑब्जेक्ट्स की जो इंडेक्स वैल्यू होगी ये जीरो होगी, ये वन होगी और ये टू होगी। अब इस इंडेक्स नंबर जीरो के वैल्यू को हमें फॉर्मेट करना है, किस फॉर्म में फॉर्मेट करना है यहाँ पे लिखा गया। देखिए यहाँ पे जीरो, ये क्या मेंशन करता है, इंडेक्स वैल्यू जीरो को हमें फॉर्मेट करना है। और यहाँ पे फोर एफ मेंशन करता है कि इसको हमें फ्लोटिंग या फ्लोर फॉर्मेट में आ, इसको फॉर्मेट करना है। तो देखिए ए में क्या दिया गया टू, ए में क्या है एग्जैक्टली टू। अगर हम इसको फ्लोट में करते हैं तो ये आ जाएगा, अगर हम यहाँ पे फोर एफ में कन्वर्ट कर देते हैं, मीन्स फ्लोट में कन्वर्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा two point zero zero, four time zero, ये इस वैल्यू में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, पहला जो ऑप्शन है इस जगह पे आपको ये वैल्यू देखने को मिलेगी। ओके, नेक्स्ट ऑप्शन पे आते हैं, यहाँ पे भी इंडेक्स वैल्यू जीरो दी गई, मीन्स टू की बात की जा रही, और इसको डेसिमल में चेंज करना, डी मीन्स डेसिमल। तो डेसिमल में जैसे ही हमारा नंबर होगा, मीन्स जैसी वैल्यू होगी टू है तो सेम टू आ जाएगा इस जगह पे। ओके, नेक्स्ट देखिए थर्ड में आते हैं, तो यहाँ पे देखिए इंडेक्स नंबर टू दिया गया है। इंडेक्स नंबर टू पे क्या है सी, और सी में कौन सी वैल्यू दी गई माइनस एट, तो थर्ड पोजीशन पे क्या आएगा minus eight. Okay, fourth position पे देखिए इंडेक्स वैल्यू क्या दी गई वन, और वन इंडेक्स वैल्यू किसकी है बी की, तो बी में वैल्यू क्या दी गई है थ्री पॉइंट सेवन सेवन। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन पे फोर्थ पोजीशन मीन्स यहाँ पे क्या आएगा 3.77। तो अब आपको देखना है ये वैल्यूज किस पार्टिकुलर ऑप्शन में दिखाई पड़ रही हैं। तो अगर हम ऑप्शंस में देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख रहा है ये, इसके बाद क्या आ रहा है 2, तो यहाँ पे आपको 2 दिख रहा होगा। इसके बाद 8 आ रहा है तो यहाँ पे आपको 8 दिख रहा है, और इसके बाद 3.77। तो इस वजह से यहाँ पे ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चलिए आई होप क्लियर हो चुका होगा। ऐसे क्वेश्चन आने वाले एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए फॉर्मेट फंक्शन कैसे काम करता है। अगर कहीं पे एफ लिखा गया इसका मतलब क्या होता है फ्लोर, और यहाँ पे अगर डी लिखा गया तो इसका मतलब क्या होता है इंटीजर वैल्यू। इंटीजर वैल्यू एक नॉन फ्लोटिंग वैल्यू होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है 1.6, ये भी काफी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे देखिए फंक्शन बनाया गया जी एफ जी नाम से एक फंक्शन है, इसमें एक्स एक पैरामीटर पास किया गया और एक एम्प्टी लिस्ट पास की गई। क्योंकि जो पाइथन प्रोग्रामिंग होता है इसमें कई अलग अलग तरह के डेटा टाइप्स होते हैं, जैसे लिस्ट होता है, टपल होता है, डिक्शनरी होता है, सेट होता है, ये सभी अलग अलग डेटा टाइप्स होते हैं, जो कि ऑलरेडी मैंने अपनी क्लासेस में डिटेल में डिस्कस किया कौन सा डेटा टाइप कैसे इस्तेमाल करते हैं और उसको उसके एलिमेंट्स को हम कैसे एक्सेस करेंगे, सारी चीज़ें हमारी वीडियोस में आपको डिटेल में मिल जाएंगी। ओके, तो ये एक फंक्शन बनाया गया जिसमें एक पैरामीटर है एक्स और इसमें एक एम्प्टी लिस्ट। एम्प्टी लिस्ट, वैसे लिस्ट अगर हम बनाते हैं तो कुछ इस तरीके से बनाते हैं, जैसे one comma two comma three comma five, ये लिस्ट हो जाएगी। बट अगर आप एक एम्प्टी लिस्ट बनाना चाहते हैं इसमें आप कोई भी एलिमेंट नहीं रखते हैं और बाद में आप उसमें कोई एलिमेंट स्टोर करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, एल लिखेंगे इक्वल और इस तरह से आप सिंपल ब्रेसेस दे देंगे तो एम्प्टी लिस्ट बन जाएगी, जैसे कि यहाँ पे बनाया गया है। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे फॉर लूप इस्तेमाल किया गया, आई इन रेंज, और यहाँ पे एक्स पास किया गया है। एक्स एक वेरिएबल है, एक पैरामीटर वैल्यू है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए एल मीन्स लिस्ट की बात की जा रही है, इस लिस्ट की बात की जा रही है। अपेंड एक फंक्शन होता है, तो लिस्ट में बहुत अलग अलग कई अलग अलग तरह के फंक्शंस होते हैं, ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया अपनी क्लासेस में। तो अपेंड फंक्शन का काम होता है, जैसे आपने एक लिस्ट बनाई, मान लीजिए ये हमारे पास लिस्ट थी और हमने लिखा लिस्ट एल डॉट अपेंड। अगर हम यहाँ पे अपेंड लिखते हैं और इसके बाद इस ब्रैकेट के अंदर हमने पास कर दिया 7, तो अब ये क्या करेगा, हमारी जो पहले से लिस्ट थी उसमें इस 7 को लास्ट में ऐड कर देगा। मीन्स यहाँ पे 5 के बाद क्या आ जाएगा 7। तो अपेंड फंक्शन का काम होता है लिस्ट में लास्ट में एलिमेंट को ऐड करने के लिए। ओके, अब यहाँ पे आई की वैल्यू को मल्टीप्लाई भी किया गया, अब इसका क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, चलिए। तो फंक्शन हमारा बेसिकली यहाँ से यहाँ तक स्टार्ट है, इसके बाद यहाँ पे देखिए एल दिया गया, मीन्स हमारी जो लिस्ट है उसको प्रिंट किया गया। फंक्शन हमारा यहाँ से यहाँ तक आएगा।
इस जगह से यहाँ तक फंक्शन है। बट अगर आप अपने क्वेश्चन पेपर को देखेंगे तो यहाँ पे जैसे मैंने अलाइन किया हुआ है, एक टैब यहाँ पे आपको दिख रहा है, एक टैब यहाँ पे दिख रहा है, दो टैब और एक टैब यहाँ पे दिख रहा है। अगर आप अपने क्वेश्चन पेपर को देखेंगे तो ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं देगा, वहाँ पे आपको एक लाइन में कोड लिखा हुआ मिलेगा। यहाँ पे देखिए सारे स्टेटमेंट्स एक लाइन में लिखे गए। अगर आप एग्जैक्टली इस कोड को कंसीडर करते हैं, आप इसको एग्जीक्यूट करते हैं, तो ये यहाँ पे आपको एरर मैसेज शो करेगा। तो आपको लगता है कि इसमें एरर होगा, बट ऑप्शंस में अगर आप देखेंगे ए बी सी डी में तो यहाँ पे एरर कोड लिखा गया है, बट एग्जैक्टली इसका आंसर ये नहीं है। कई लोग यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे डेफ लिखा हुआ है, मीन्स फंक्शन बनाया गया है, और ये फॉर स्टेटमेंट है जो कि इसके टैब में मीन्स अंदर होना चाहिए, अलाइन प्रॉपर अलाइन नहीं है तो इसमें एरर आएगा, बिल्कुल एरर आएगा। और अगर आप सेम इसी कोड को इसी तरह से लिख के रन कराते हैं तो वहाँ पे एरर आएगा, बट इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, आंसर डी नहीं है। तो चलिए इस कोड को हम यहाँ से कर लेते हैं कॉपी और आपको प्रैक्टिकल के साथ करके दिखाते हैं, ताकि और भी जो आपके मन में डाउट्स हैं वो भी क्लियर हो जाएंगे। ये मैंने यहाँ पे क्लियर कर लिया। चलिए इसको हम एक लाइन में कर लेते हैं, जैसा कि आपके पेपर में लिखा गया है। इसको हम एक ही लाइन में अलाइन कर देते हैं, मीन्स इक्वल में अलाइन कर देते हैं। अलाइन करने के बाद जैसे हम रन करेंगे, यहाँ पे देखिए एरर मैसेज आएगा, बट इसका जो आंसर है वो एरर ऑप्शन डी जो दिया गया वो नहीं है। इसको आपको प्रॉपर पहले फॉर्मेट करना है, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे आंसर्स निकालने हैं। देखिए ये फॉर लूप हमारा क्या है, इस फंक्शन के अंदर है, इसी वजह से यहाँ पे इसको टैप किया गया, इस फंक्शन के अंदर रखा गया है। इसके बाद ये वाली जो स्टेटमेंट है वो फॉर लूप के साथ में चलेगी, तो इसको हमने यहाँ पे अलाइन कर दिया है। और ये स्टेटमेंट हमारी उस फंक्शन के अंदर है, मीन्स यहाँ पे देखिए ये कुछ इस तरह से अलाइन किया जाएगा। ओके, ये फंक्शन यहाँ से यहाँ तक स्टार्ट होता है, यहाँ पे खत्म हो जाता है, और ये फंक्शन यहाँ पे कॉल किया गया, जो जी एफ जी नाम के फंक्शन को हमने यहाँ पे बनाया है उसको यहाँ पे कॉल किया गया, यहाँ पे टू पास किया गया, जो कोई पैरामीटर वैल्यू है, मीन्स ये एक्स में स्टोर हो जाएगा। तो हमने कॉल किया, इसमें टू पास किया, तो एक्स में मान लीजिए अब यहाँ पे टू है, इस जगह पे टू आ जाएगा। उसके बाद अब देखिए ये लूप हमारा कहाँ से कहाँ तक चलेगा, यहाँ से स्टार्ट होगा, मीन्स ये रेंज दिया गया एक्स और यहाँ पे होगा टू, तो ये जीरो से स्टार्ट होगा। कहाँ से स्टार्ट होगा, जीरो, क्योंकि रेंज में अगर हम यहाँ पे पहले से इनिशियल वैल्यू कोई डिफाइन नहीं करते हैं, जैसे वन कॉमा टू एक्स कर देंगे तो ये वन से स्टार्ट होगा। बट अगर हम यहाँ पे इनिशियल वैल्यू असाइन नहीं करते हैं तो ये कहाँ से स्टार्ट होता है, बाय डिफॉल्ट जीरो से स्टार्ट होता है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या होगी, जीरो, और ये कहाँ तक चलेगा, लेस देन टू, मीन्स जीरो से वन तक चलेगा। रेंज में क्या होता है, रेंज एक फंक्शन होता है जो कि कहाँ से स्टार्ट होता है, हमेशा इनिशियल डिफॉल्ट वैल्यू जीरो से स्टार्ट होती है और इस वैल्यू के लेस तक चलती, मीन्स एक्स की जो वैल्यू होगी उससे माइनस वन तक चलेगा। तो ये कहाँ तक चलेगा, जीरो से लेके वन तक, वन लेस देन टू होगा तो जीरो से वन तक चलने वाला है। तो जब सबसे पहली बार ये लूप चलेगा तो उस समय X की वैल्यू क्या होगी, जीरो, मीन्स ये आई के अंदर आएगा जीरो। अब आई के अंदर जीरो आता है तो यहाँ पे देखिए जीरो इंटू जीरो अगर हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, जीरो आएगा, जो कि इस लिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। अगर हम थोड़ा सा इसको नीचे लिखते हैं, एल एस टी जो हमारी लिस्ट है इसमें जो एलिमेंट्स होंगे कुछ इस तरह से आने स्टार्ट हो जाएंगे। सबसे पहला एलिमेंट आ जाएगा जीरो, जब ये पहली बार लूप चलता है तो लिस्ट में क्या आएगा, जीरो। ओके, दोबारा लूप चलेगा तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन, क्योंकि एक एक करके ऑटोमेटिक इंक्रीज होता जाएगा। हमने यहाँ पे रेंज फंक्शन इस्तेमाल किया है, पहले जीरो था, इसके बाद अब वन हो चुका है। तो अगर हम वन की बात करें तो यहाँ पे आई की वैल्यू वन हो जाएगी। वन इंटू वन करेंगे तो क्या आएगा, वन, और इसको कहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा, इस लिस्ट में। तो लिस्ट में पहले से क्या था, जीरो, और अगली वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे वन। तो अब इसका जो आउटपुट होगा क्या आना चाहिए, जीरो और वन। अगर हम इस कोड को रन करते हैं तो यहाँ पे ये आउटपुट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि हमने लास्ट में लिस्ट को प्रिंट कर लिया है। ओके, तो इसको हम रन करके देखते हैं। अगर आप पहली बार इस कोड को देख रहे होंगे, आपने पाइथन प्रोग्रामिंग की और क्लासेस ज्वाइन नहीं की है, तो हो सकता है आपको ये समझने में थोड़ा सा डिफिकल्ट लगे। इसी वजह से मैंने अपनी क्लासेस में डिटेल में बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक के हर प्रोग्राम को डिटेल में डिस्कस किया है। तो आप यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आउटपुट क्या आ रहा है, जीरो कॉमा वन। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। बहुत से लोगों ने आपको बताया होगा ऑप्शन डी है जो कि गलत है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो इस बार जो पेपर्स आए हैं उनमें से कई प्रोग्राम्स में इस तरीके की छोटी मोटी गलतियां देखने को मिली हैं, बट ऐसी कोई गलती नहीं है। अगर आप प्रोग्रामिंग के बारे में जानते हैं, जानकारी रखते हैं, तो इस तरह की गलतियां आप करेक्ट कर सकते हैं और उसका सही आंसर निकाल सकते हैं। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए टी लिखा गया है इक्वल और ब्रैकेट्स के अंदर one comma two comma three comma four. तो सबसे पहले आपको यहाँ पे समझना क्या है कि इस क्वेश्चन में दिया क्या है, ये क्या है। जैसे कि हम लिस्ट बनाते हैं, अगर हम पाइथन में कोई लिस्ट बनाते हैं तो हम क्या लिखते हैं, अगर हम लिस्ट बना रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं ताकि आपको दिखाई पड़े। जब हम लिस्ट बनाते हैं तो लिस्ट बनाने का तरीका क्या होता है, हम स्क्वायर ब्रैकेट इस्तेमाल करते हैं one comma two comma three comma four, तो ये बन गई हमारी लिस्ट। अब अगर हमें टप्पल बनाना है, टप्पल भी एक डेटा टाइप होता है पाइथन प्रोग्रामिंग में, तो यहाँ पे वेरिएबल आप कोई भी ले सकते हैं, जैसे हमने ए बी नाम से वेरिएबल ले लिया और यहाँ पे हम सर्कल ब्रैकेट का इस्तेमाल करते हैं one comma two comma three comma four, तो ये क्या बन जाएगा, एक टप्पल बन जाएगा। ओके, तो ये टप्पल बन चुका है। तो बेसिकली अगर आप लिस्ट बनाते हैं तो लिस्ट को कुछ इस सिंटेक्स में क्रिएट किया जाता है, बट अगर आप टप्पल क्रिएट करेंगे तो ऐसे लिखा जाता है टप्पल। और लिस्ट और टप्पल में एक बेसिक सा डिफरेंस होता है, जो कि मैंने ऑलरेडी अपनी क्लासेस में बहुत ज़्यादा जोर देके इस बात को बोला था कि जो लिस्ट होती है वो एक म्यूटेबल डेटा टाइप है, जबकि टपल जो होता है वो इम्यूटेबल डेटा टाइप है। अब यहाँ पे म्यूटेबल और इम्यूटेबल का मतलब क्या होता है? म्यूटेबल एक ऐसा डेटा टाइप होता है जिसमें एक असाइन की गई वैल्यू को चेंज किया जा सकता है। बट अगर इम्यूटेबल डेटा टाइप है, जैसे कि टपल होता है, यहाँ पे एक टपल दिया गया, ये एक इम्यूटेबल डेटा टाइप है, तो इसमें एक बार वैल्यू को स्टोर करने के बाद उन वैल्यूज को चेंज नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए अगर हम प्रिंट करते हैं तो ये क्या है, यहाँ पे क्या दिया है, इंडेक्स वैल्यू दी गई है। तो इंडेक्स वैल्यू अगर हम थ्री प्रिंट करेंगे तो उस केस में क्या आपको फोर मिल जाएगा। अगर हम ये स्टेटमेंट रन करते हैं तो उस केस में आपको फोर मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर हम मैक्स प्रिंट करेंगे, इस टपल में मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है तो वो निकाल के दे देगा फोर, यहाँ पे भी फोर आ जाएगा। अगर हम लेंथ फाइंड आउट करना चाहते हैं कि इसमें कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं तो वो भी हम निकाल सकते हैं। बट यहाँ पे देखिए इस पर्टिकुलर इंडेक्स वैल्यू को हम 45 से चेंज नहीं कर सकते। मींस अगर हम इस 4 को किसी दूसरे नंबर मींस 45 से चेंज करना चाहते हैं तो ये पॉसिबल नहीं है। हम यहाँ पे चेंज नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक टपल एक इम्यूटेबल डेटा टाइप है, इसमें वैल्यूज़ को दोबारा चेंज नहीं किया जा सकता। एक बार असाइन करने के बाद उनकी वैल्यूज़ को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। इसको भी आप देखिए एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ, जैसे मैंने L S T L S नाम की एक लिस्ट बनाई है। अब एल एस में अगर हमें किसी भी एलिमेंट को एक्सेस करना है तो सिंपल हम क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे देखिए प्रिंट, इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे प्रिंट करने का जो मेथड होता है वो सेम होता है। सिंपल हम यहाँ पे क्या करेंगे, उसका इंडेक्स वैल्यू पास कर देंगे, इंडेक्स वैल्यू, और उससे वो एलिमेंट हमें मिल जाएगा। तो अगर हमें एल एस की वैल्यू को प्रिंट करनी, एल एस हम यहाँ पे लिखते हैं थ्री, तो थ्री में क्या प्रिंट होगा जल्दी से बताइएगा आप सब कमेंट सेक्शन में। ओके, जैसे मैंने यहाँ पे थ्री रखा, अब आपको दिख रहा होगा क्या क्या प्रिंट हो रहा है, फोर, वन टू थ्री फोर। अगर आप इसकी इंडेक्स वैल्यू यहाँ से हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है, इंडेक्स वैल्यू जो होती है हमेशा जीरो से स्टार्ट होती है, तो zero one two three means index value three जिसकी थी वो कौन सा नंबर है, फोर, तो ये फोर प्रिंट हो चुका है। अगर इस फोर की जगह हमें एट स्टोर करना है, इसको हमें चेंज करना है, तो इस बार हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे नीचे आते हैं थोड़ा सा, और इसमें हम लिखेंगे एल एस और इसकी इंडेक्स वैल्यू, जिस पर्टिकुलर वैल्यू को हम चेंज करना चाहते हैं, जैसे फोर को हमें चेंज करना है तो लिखेंगे इसकी इंडेक्स वैल्यू जो कि थ्री है इक्वल, और यहाँ पे लिखेंगे एट। ये हमने लिखने के बाद जैसे इंटर किया, हमारी जो लिस्ट है एल एस वो अपडेट हो चुकी है। मैंने यहाँ पे एल एस लिखा, अब देखिए यहाँ पे हमने क्या स्टोर किया था वन टू थ्री फोर, बट यहाँ पे क्या आ रहा है वन टू थ्री, इसके बाद एट, क्योंकि इंडेक्स वैल्यू थ्री की वैल्यू को हमने एट से रिप्लेस कर दिया है। ये लिस्ट है, इस वजह से यहाँ पे वैल्यू को चेंज किया जा सकता है। बट अगर हम सेम स्टेटमेंट इसके साथ करना चाहते हैं, क्योंकि एक टपल डेटा टाइप है, टपल एक इम्यूटेबल डेटा टाइप होता है, इसकी वैल्यू को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। तो अगर हम यही सेम स्टेटमेंट लिखते हैं ए बी, और इसके बाद हम यहाँ पे मान लीजिए हमें इस फोर, इस नंबर को हमें चेंज करना है एट से, इस फोर को हमें एट से रिप्लेस करना है, तो इसकी इंडेक्स वैल्यू क्या है थ्री, इसको पास करेंगे, इक्वल लिखते हैं एट। तो अब आपको यहाँ पे एक एरर मैसेज देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है प्रॉपर तरीके से टाइप एरर टपल, ये टपल है, object does not support item assignment. यहाँ पे आइटम असाइनमेंट ये सपोर्ट नहीं करता है। इसमें आप एक बार टपल क्रिएट करने के बाद आप वैल्यूज को चेंज नहीं कर सकते। और जैसे कि आपके यहाँ पे अदर ऑप्शंस दिए गए आपके प्रोग्राम कोड में, देखिए यहाँ पे प्रिंट लिखा गया, तो सेम इस स्टेटमेंट को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इसको एग्जीक्यूट करके दिखाते हैं। जैसे हमने यहाँ पे इस जगह पे जो हमने टपल टी नाम से बनाया था, एग्जैक्टली हो सकता है यहाँ पे कुछ एरर मैसेज शो करे क्योंकि हमने यहाँ पे ए बी नाम से टपल बनाया है, तो यहाँ पे ए बी लिख लेते हैं, ए बी। ओके, अब अगर हम इसको इंटरगेट करते हैं तो देखिए यहाँ पे print third means index number three पे क्या था, फोर, आपको दिख रहा होगा। इसी तरह से अगर हम चाहते हैं यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू निकालना चाहते हैं या लेंथ निकालना चाहते हैं, यहाँ पे लिखते हैं मैक्स, यहाँ पे लिखेंगे मैक्स और ब्रैकेट में ए बी, क्योंकि हमें सिर्फ ए बी का ही मैक्सिमम वैल्यू निकालना है। ए बी का एक टपल है और इसमें कौन सी वैल्यू सबसे ग्रेटेस्ट वैल्यू है उसको निकालना चाहते हो तो मैक्स फंक्शन इस्तेमाल कर लेंगे। देखिए यहाँ पे जो हमने टपल बनाया था इस जगह पे ये टपल बना हुआ है हमारा, ए बी नाम से टपल है, इसमें मैक्सिमम वैल्यू क्या है फोर, यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है फोर मिल रहा है। ओके, ऐसे अगर हमें लेंथ निकालनी means total number of elements कितने हमारे टपल के अंदर, तो वो भी निकाल सकते हैं। यहाँ पे हम कंट्रोल we करते हैं और इस जगह पे लिखेंगे लेन। लेन एक फंक्शन है जो कि लेंथ निकालने के लिए यूज करते हैं। किसकी लेंथ निकालनी है, हमारे पास ए बी नाम का एक टपल है जिसकी हम लेंथ काउंट करना चाहते हैं। ओके, तो जैसे हम इंटरगेट करते हैं लेंथ कितनी है मीन्स कितने एलिमेंट हैं। अगर आप अपने टपल को काउंट करेंगे जो हमने टपल यहाँ पे क्रिएट किया था, इसमें वन टू थ्री और फोर, कितने एलिमेंट्स हैं फोर, तो ये लेंथ निकाल के देता है कितने एलिमेंट हैं। तो आई होप क्लियर हो चुका होगा किस तरह से ये काम कर रहा है। ओके, अगला एक और इंटरेस्टिंग आउटपुट है, तो इसका आउटपुट क्या हो जाएगा ऑप्शन बी, मीन्स इस कोड में क्या एरर है पूछा गया था, which of following is incorrect, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि एक टपल डेटा टाइप है और इसमें हम वैल्यूज को दोबारा से रीअसाइन नहीं कर सकते, इन वैल्यूज को चेंज नहीं कर सकते। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 1.8, ये भी काफी इंटरेस्टिंग है। What will be the output of following Python code, इस पाइथन कोड का आउटपुट क्या होगा। तो जैसे हम यहाँ पे एक टपल बनाते हैं टी वन नाम से और दूसरा एक टपल है टी टू नाम से, सेम वैल्यूज को यहाँ पे रखा गया है। इसके बाद यहाँ पे क्या है कंपैरेटर यूज किया गया है।
अगर ये स्टेटमेंट ट्रू होगी तो उस केस में ट्रू आएगा, अदरवाइज क्या आएगा, फॉल्स। तो टपल वन में सेम डेटा है, टपल टू में सेम डेटा है और यहाँ पे क्या लिखा गया, tuple one less than tuple two, तो ये कंडीशन फॉल्स है, इसी वजह से यहाँ पे क्या आ रहा है, फॉल्स। चलिए एक बार हम इसको क्रिएट करके देख लेते हैं। मैंने अभी यहाँ पे एक टपल बनाया था ए बी नाम से, उसी को आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। अगर हम ए बी को देखेंगे तो हमारा टपल क्या है, वन टू थ्री फोर। इसी तरह से ए बी वन नाम से एक टपल बना लेते हैं और इसमें भी हम कुछ वैल्यूज असाइन कर लेते हैं, same one comma two comma three comma four. ये हमने क्रिएट कर लिया है, ये टपल बन चुका है ए बी वन। इसको प्रिंट करेंगे तो यहाँ पे आपको एलिमेंट्स दिख जाएंगे, कौन कौन से एलिमेंट ए बी वन के अंदर स्टोर किए गए। तो अब अगर हम यहाँ पे लिखते हैं A B less than A B one, तो अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा क्योंकि ए बी और ए बी वन दोनों की इक्वल वैल्यूज हैं, तो यहाँ पे लेस देन ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या मिल रहा है, फॉल्स। ओके, अगर हम यहाँ पे लिखते हैं A B equal equal A B one, then आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, क्योंकि ये बिल्कुल सही कंडीशन है तो ट्रू आ जाएगा, तो यहाँ पे देखिए ट्रू देखने को मिलेगा। तो बस ये इस बेसिक से क्वेश्चन में दिया गया था, ऑप्शन बी फॉल्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे सिर्फ तीन स्टेटमेंट लिखे गए हैं, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था ये। तो बस इस पार्ट में, इस पेपर सोल्यूशन के इस पार्ट में हम यहीं तक डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पार्ट जो हमारा जनवरी 2021 पेपर सोल्यूशन का पार्ट आने वाला है, उसमें भी आगे के क्वेश्चंस को हम डिटेल में इसी तरह से प्रैक्टिकल के साथ बताएंगे। इस पे बेस्ड अगर आने वाले दिनों में कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपको टॉपिक पता रहेंगे किस तरह से आप प्रोग्राम के आउटपुट को समझ सकते हैं, कैसे उस आउटपुट को आप निकाल सकते हैं। तो अगर आप में से कोई भी हमारा पाइथन का कोर्स ज्वाइन करना चाहता है तो आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं उस बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। और इन कोर्स को अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पे रन करके चेक करना चाहते हैं तो इसका भी सोल्यूशन हमने प्रोवाइड कर दिया। आप पाइथन प्रोग्रामिंग के कोई भी प्रोग्राम आप अपने मोबाइल फ़ोन पे भी रन कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको हमारी Website gyanxp dot com पे विजिट करना है। इस पे विजिट करने के बाद आपको होम पेज पे सबसे नीचे की तरफ जाना है। तो आपको यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं इसके बाद यहाँ पे कोड लिखने का एक इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आप अपने पाइथन के प्रोग्राम्स को लिख सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे ए लिखा इक्वल फाइव, अगर मान लीजिए हमें ए प्लस बी करना है, दो नंबर का एडिशन करना है, तो सिंपल से इसे डायरेक्ट आप जाइए, मोबाइल फ़ोन पे भी आप कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे भी हमारी GyanXp dot com website का इस्तेमाल करके प्रोग्राम्स को लिख सकते हैं। प्रिंट हमने लिखा, अब हमें ए और बी की वैल्यू को जोड़ के यहाँ पे मींस एडिशन करना था तो ए प्लस बी कर दिया। जैसे हम यहाँ पे रन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नीचे देखिए यहाँ पे रन दिया गया है, रन पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको आउटपुट यहाँ पे दिखाई पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे टेन आ रहा है। आप में से बहुत से लोगों की एक रिक्वेस्ट थी कि सर कोई ऐसा प्लेटफॉर्म डेवलप कीजिए ताकि हम पाइथन के प्रोग्राम को अपने मोबाइल फ़ोन पे भी एग्जीक्यूट कर पाएँ, तो आराम से आप यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत से लोग थे जिनके पास लैपटॉप नहीं था, ओके, अगर आप O Level के कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो सभी कोर्सेज हमारी GyanXp मोबाइल ऐप पे अवेलेबल हैं। आप जाइए प्ले स्टोर पे से हमारा GyanXp mobile app download कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप हमारी website gyanxp dot com पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टैब्स में कोर्सेज नाम का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको हमारे पेड कोर्सेज के सारे लिंक्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पे Web Designing, IT Tools और Python Programming, इन तीनों सब्जेक्ट के complete syllabus, video lectures, model papers, e book सब लॉन्च कर दिया गया है पेड कोर्स के साथ में। यहाँ पे देखिए M3-R5 Python Programming दिया गया है। अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो बहुत ही मिनिमम प्राइस में अवेलेबल है। और कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको कंप्लीट सिलेबस वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, जिसमें हमने हर एक टॉपिक को, प्रोग्रामिंग के हर एक टॉपिक को डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। एक एक वन बाय वन सारे टॉपिक्स आपको इस कोर्स के अंदर मिलेंगे, यूनिट नंबर वन से लेके लास्ट यूनिट, यूनिट नंबर नाइन तक। हर एक प्रोग्राम को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया गया, हर एक टॉपिक बेस्ड अगर कोई भी प्रोग्राम बनता है तो एग्जाम्पल के साथ मैंने बताया है। प्लस इस कोर्स के साथ में आपको और भी कई सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, जैसे आपको ई बुक मिलेगी कंप्लीट सिलेबस की, मॉडल पेपर मिलेगा और एक्स्ट्रा क्लासेस होती हैं हमारी। तो आप सभी की जो भी रिक्वेस्ट होती हैं, क्वेरीज होती हैं, उसके बेसिस पे हम डाउट सेशन की लाइव क्लासेस करते हैं, उसके साथ में उसके नोट्स भी प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप इस बारे में कोई भी जानकारी चाहते हैं, इस कोर्स के बारे में कोई भी जानकारी चाहते हैं, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं eight one seven four eight four double three four two, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। आप चाहें तो इस पर व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। तो आप सब कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आज की क्लास कैसी लगी, और नेक्स्ट क्लास में हम आगे के बचे हुए इस पेपर सोल्यूशन में हम आगे के बचे हुए प्रोग्राम्स को भी इसी तरह से प्रैक्टिकल के साथ डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बस इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। प्लीज़ जाने से पहले अगर आपको क्लास पसंद आती है तो आप हमारी वीडियो को लाइक और Share ज़रूर कीजिएगा, ताकि हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.